कि अभी घबरा कर बिज़नेस में घबराइए मत। बिज़नेस ऐसा चीज़ है कि इसमें समय दीजिए धीरे धीरे आप इसमें मुनाफा कमाते जाइएगा।
दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी बंधुओं का स्वागत है bihar story media के dhandha paani vlog में। और फिर उद्योग धंधे और रोजगार पर आधारित एक नई जानकारी के साथ उपस्थित हूं और इस वक्त हूं छपरा के एक गांव में और हमारे साथ दो खास मेहमान हैं। एक मनीष मित्तल जी हैं, इनका भी हम स्वागत करते हैं, और दूसरा मनीष मित्तल जी के एक क्लाइंट हैं जिन्होंने छपरा के एक गांव में पेपर कप बनाने की मशीन बिठाई है। तो मनीष मित्तल जी के साथ पटना से चल के हम लोग छपरा तक आए हैं और लघु उद्योग के क्षेत्र में हमारे एक नए मित्र से आपका परिचय करवाएंगे और उनका भी स्वागत करना चाहेंगे bihar story media के चैनल पर। तो सर बहुत बहुत स्वागत है आपका bihar story media पर।
ये आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है जो कि हमारे छोटे से लघु उद्योग पे आए हुए हैं।
जी क्या नाम हुआ सर आपका?
नेमा कुमार महतो।
नेमा जी। तो नेमा जी, ये आपका पेपर कप बनाने की मशीन है, तो ये बिजनेस में कब उतरे?
जी पेपर लगभग सात आठ महीना हो गया।
आठ महीना।
जी।
इस बिजनेस में उतारने वाले कौन हैं?
मित्तल जी।
मित्तल जी। आपने इनको उतारा?
बस इनका इच्छा हुआ हम लोग सर लग गए हो गया।
बहुत कमेंट आता है ना, उनके शब्दों में बोलते हो आपने इनको फंसाया।
<laughs> ना, ना, यहीं पर है सर, यहीं पर है, ऐसा थोड़ी ना है सर।
मित्तल जी बहुत आश्चर्य होता है कि आप लोग जैसे इंसान के कारण एक युवक को अपॉर्चुनिटी मिलता है। आपको भी लगता है क्या कि आप फंस गए?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं लगता है।
दोस्तों देख लीजिए ये, और इनको मालूम भी नहीं होगा, अचानक मित्तल जी से प्रोग्राम बना और हम लोग यहाँ पर आए हैं इनसे विशेष जानकारी लेने के लिए। उद्योग धंधे में कोई भी रोजगार में आप अपनी गलतियों के कारण फंसते हैं, धंधा खराब नहीं होता है। बिजनेस करने वाला का नीति खराब होता है, उसका पॉलिसी खराब होता है। तो नेमा जी शुरुआत करते हैं कि ये जो मशीन है, आ, ये क्या बनाती है, किस साइज में प्रोडक्शन करती है पेपर कप का?
साठ एम एल का।
साठ एम एल का।
जी।
तो साठ एम एल यानी कि यहाँ पे कप है, एक जरा कप देंगे हमको भाई साहब, ये वाली।
जी।
तो दोस्तों देख रहे हैं ये साठ एम एल की कप है। इसमें हम लोग अक्सर किसी चाय की गुमटी पर खड़े होके इसमें हम लोग चाय पीते हैं। और बड़ा मजेदार किस्सा है ना नेमा जी कि एक बार मैं चाय पीने गया तो एक ने बोला तीन का पांच देना, तो मुझे समझ में नहीं आया।
जी। जी।
तो एक्चुअली क्या था कि तीन बड़ा कप में पांच दे देना, यानी कि कभी-कभी पांच लोग रहते हैं तो उसने तीन का पांच बना देना।
जी।
तो ये मुझे याद आ गया कि ये छोटी वाली साइज की कप है जिसमें हम लोग चाय भी पीते हैं, केवल चाय ही पीते हैं।
जी। जी, चाय ही पीते हैं।
तो देख लीजिए दोस्तों, यही जो प्रोडक्ट है ये यहाँ पर बनती है। और नेमा जी से आज हम लोग जानेंगे इस बिजनेस के बारे में, इसके प्रोडक्शन के बारे में, इसके थोड़ी मार्केटिंग के बारे में। तो नेमा जी शुरुआत करते हैं।
ये बताएं कि पहले ये मशीन बनाने में और ये जो आपका अपना है या कि रेंट पे लिए हुए हैं?
नहीं, ये अपना है। और ये मैं सबसे पहले एक धन्यवाद देना चाहूँगा कि मुख्यमंत्री जी का, नीतीश कुमार जी का, जो कि मुख्यमंत्री उद्यमी योजना से हमें सब कुछ किए हैं।
अच्छा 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 नेमा जी, ये जो अ, पेपर कप की मशीन है, इसकी लागत कितनी पड़ी?
जी जी। इसमें सात लाख प्लस जीएसटी प्लस जीएसटी जी।
सात लाख और जीएसटी आप ही ने दिया मित्तल सर?
बिल्कुल सर, देखिए रेट में सर एकदम ऐसा नहीं कि हम सर के माने होता है ना बहुत जगह सर लोग रेट नहीं बताते, हमारे एकदम रेट सर जो है सर लिए हुए हैं सात लाख प्लस अठारह परसेंट जीएसटी। ट्रांसपोर्टेशन का कोई चार्ज नहीं लिए, यहीं पर है। फिटिंग का कोई नहीं सर, जो रेट पहले भी देते उसमें अभी रेट दे रहे हैं।
तो अभी अभी रेट नहीं ना बढ़ी है?
ट्रांसपोर्टेशन का कोई चार्ज नहीं, फिटिंग करने का कोई चार्ज नहीं है सर। नेमू सर से पूछ लीजिएगा, ट्रांसपोर्टेशन का कोई चार्ज नहीं है, फिटिंग का कोई चार्ज नहीं है। सात लाख प्लस अठारह परसेंट जीएसटी सारी चीज़ें, यही चार्ज।
बस यही फ्लैट चार्जेस रहा।
जी।
तो ये जो बनती है नेमा जी, तो ये कितना में तैयार होता है, कितना देर लगता है? ये मतलब अपने प्रोडक्शन के हिसाब से बता दीजिए कि कितना इसका मापदंड है बनाने का।
जी, जैसे कि मतलब पर पर मिनट पचास कप हम बनाते हैं इसका।
एक मिनट में ये पचास कप बन जाती है।
जी जी। बनाने के लिए हम सत्तर कप भी बना सकते हैं, लेकिन बेटर है पचास कप बनाने में।
अच्छा, फिनिशिंग उससे अच्छी आती है।
हाँ हाँ, फिनिशिंग अच्छी रहती है और प्लस मशीन का भी बचाव रहता है।
अच्छा,
हाँ, ज़्यादा स्पीड चलाने में थोड़ा प्रॉब्लम होगा।
ओ, तो इसमें केवल इसी साइज की कप बनती है कि और भी इससे बड़ा साइज अगर बनाना चाहें तो इस, ये बन जाएगी इसमें?
हाँ। नहीं, इस मतलब बनने के लिए तो मतलब डाई चेंज करना पड़ेगा इसका।
अच्छा,
हाँ, बन सकता है लेकिन डाई चेंज करना पड़ेगा। वैसे सबसे बेस्ट है कि मतलब जैसे जो हमारा सेट होके आया है वही चलाएं तो बेस्ट बेटर है।
तो ये साठ एमएल की कप हुई।
डिमांड ज़्यादा है, जिसका डिमांड सर जैसे ज़्यादा है ना, जिसका डिमांड जो ज़्यादा है वही सर डाई सेट करके, जैसे हम लोग को जो होते हैं ना, जैसे मुझे बोले कि हमको साठ एम एल का ये सैंपल हम लोग को दे दिए,
हाँ हाँ।
तो
ये डिमांड मेरा ज़्यादा है तो उसी वही डाई हम लोग सेट करके देते हैं।
अच्छा,
बाकी अदर डाई सेट करने अदर एम एल के बनाने में क्या फायदा है, जो सेल होगा ही ना मार्केट में, जो अस्सी परसेंट डिमांड है मार्केट में वही साइज चलाने में सही है।
नहीं तो ये हम जानना चाहते थे मित्तल जी कि इस मशीन से, सात लाख की मशीन से केवल एक ही कप बनाई जा सकती है कि अलग अलग साइज की बनाई जा सकती है?
देखिए अब सर बता देते हैं कस्टमर को सबसे ज़्यादा इस वीडियो के माध्यम से क्लियर हो जाएगा। बहुत सारे लोग उलझन में रहते हैं सर, ठीक है ना।
जी।
बजाय बहुत सारे लोग कंपनी लोग बोल देते हैं भैया तीस एम एल से लेकर तीन सौ एम एल तक आप बना सकते हैं, लेकिन उसमें फंसने वाली बात है, वो लोग इस ले लेते हैं, बाद में पता नहीं भैया तो डाई चेंज करना पड़ेगा।
बना सकते
एक बटन का ये डाई हो गया सर, इसका जो हो बटन को इसको डाई बोलते हैं, इसको ब्लैंक का डाई बोलते हैं।
अच्छा।
अगर ये जो सेट हो गया सर, जैसे कि इसका इसका है अड़तालीस एम एल का बटन है, ठीक है, अड़तालीस एम एल पर बना रहे हैं, साठ एम एल का बना रहे हैं।
हम्म।
ऐसे बनाने के लिए फिर हम पचपन का बना रहे हैं, लेकिन ब्लैंक का डाई चेंज करना पड़ेगा, ये डेट चेंज नहीं होगा। अगर इसी पर हम चाहेंगे कि दो सौ एम एल का बनाएं तो दो सौ एम एल सर इस पेंदी पर, यानी कि हम लोग देहाती भाषा में इसको पेंदी बोलते हैं, यानी कि इस पेंदी पर सर आपका कोई ठहरेगा नहीं, गिर जाएगा,
अच्छा। हम्म हम्म हम्म
गिर जाएगा।
हम्म।
यानी कि उसको पेंदी को भी हमको साइज बढ़ाना पड़ेगा, तो पेंदी का बटन अलग से चेंज करना पड़ेगा उससे। इसलिए बेटर होता है कि मशीन ही आपको बार बार डाई पेंदी का डाई चेंज करने में बहुत सारी लफड़ा होता है, समय बर्बाद होगा। तो इसलिए कंडीशन ऐसा है कि सर सक्सेस नहीं, दिक्कत है, प्रॉब्लम है।
यानी कि नेमा जी, यानी कि एक मशीन पे आप एक ही प्रोडक्ट बनाएंगे।
हाँ हाँ एक
ये जो लोग बोलते हैं कि नहीं, कभी कभी सुनने में आता है कि 60 एमएल से 300 एमएल तक बना लीजिए, ये झूठ है।
हाँ, मशीन चेंज करना पड़ेगा उसको।
मशीन चेंज करना पड़ेगा,
मशीन चेंज करना ही पड़ेगा।
हाँ, डाई चेंज करने से मान लीजिए दिक्कत होगा उसमें। हम्म प्रॉब्लम, बहुत प्रॉब्लम आएगी।
जी, प्रॉब्लम आएगी। तो चलिए, ये तो बहुत अच्छी जानकारी दिया आपने। तो एक चीज़ और बताएं कि ये तो आपने प्रोडक्शन बताया कि ये एक मिनट में 50 से 70 बना सकती है, डिपेंड करता है कि आप क्या स्पीड रखते हैं।
हाँ जी बिल्कुल।
तो इसमें हम ये बता दें दोस्तों कि इसमें एक ये बॉटम हो गया, तो ये बॉटम की डाई आती है और इसको बोलते हैं साइड में जो करते हैं ब्लैंक, ये ब्लैंक।
हम्म, जी जी। ब्लैंक बोल ब्लैंक बोलते हैं।
तो देखिए ब्लैंक दिखाता हूं आपको यहाँ पर, यही इसी को ब्लैंक बोलते हैं।
हाँ हाँ जी।
देख लीजिए इस पे प्रिंट है, यही कप का जो चारों बगल का जो सराउंडिंग्स है इसी से ये गोल घेरा बना के कप बनता है और एक बॉटम फिट हो जाती है, तो कप आपका तैयार हो गया।
जी जी।
और तीसरी चीज जो है इसमें बॉर्डर, ये कॉलर इसका तैयार करना है ना।
जी जी।
तीन पार्ट में ये मशीन काम करती है, यानी कि आपके एक ब्लैंक को गोल करना, उसमें बॉटम पेंदी डालना और कॉलर बनाना, ये तीनों काम इस मशीन से हो जाता है।
जी जी जी।
तो और एक मशीन सिर्फ एक ही काम करेगी बढ़िया से, ये सुन लीजिए जी, एक साइज का, यानी कि अलग अलग साइजेस के लिए अलग अलग मशीन लेना पड़ेगा।
एक साइज, एक साइज। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सर, ऐसा नहीं कि एक हम पानी पीने वाला ही बना लेंगे, चाय पीने वाला बना लेंगे मशीन से।
या तो पानी पीने वाला बनाइए या तो चाय पीने वाला बनाइए।
चाय पीने वाला बनाइए।
चलिए भाई, ये तो बहुत बढ़िया हो गई। अब प्रोडक्शन पे आ जाते हैं नेमा जी, आप तो यहाँ पर उद्योग लगा करके गांव में बिजनेस कर रहे हैं, तो एक दिन में कितना माल तैयार होता है?
जी। वैसे तो हम दस पेटी तैयार कर देते
तो एक पेटी में बता दे कि ये कितना ग्लासेस होता है।
हैं। एक पेटी में जैसे कि चा, एक सौ चालीस बंडल होता है।
अच्छा, 140 बंडल जी,
और जी, और बंडल में आपका एक बंडल में चालीस पीस हम पैक करते हैं। हाँ।
40 पीस पैक करते हैं। अच्छा, ये जो सामने रखी हुई जरा एक बार फिर से दिखा दीजिए। एक बंडल वहां पे है, ये हो गई एक बंडल, 40 पीस की देख लीजिए दोस्तों, ये एक बंडल है और ऐसे ऐसे 140 बंडल एक पेटी में होते हैं।
जी। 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 जी जी।
अच्छा, तो ये बताएं कि शॉर्टकट में ही कि एक पेटी पे कुल लागत कितना आता है आपका यहाँ पर, और बेचते हैं तो प्रॉफिट क्या होता है?
ये तो कैलकुलेशन जैसे हम कि केजी के हिसाब से करते हैं।
आप अपने हिसाब से बता दीजिए जी, जो आपको सहूलियत लगे। जो हमारे दर्शक देख रहे हैं प्लीज वो कैलकुलेट कर लेंगे, वो लोग बहुत क्लेवर है, वो इस मामले में हमको सिखा देते हैं कि आपने ये गलती की है ना, तो इसलिए वो कैलकुलेशन कर लेंगे। आप प्रॉफिट मार्जिन उनको बताइए
इसमें मतलब बिजली बिल वगैरह लेबर चार्ज इंक्लूड करके लगभग लगभग बता रहे हैं, मतलब साढ़े नौ सौ तक लागत हमारा है।
जी। साढ़े नौ सौ तक लागत है,
हाँ, साढ़े नौ से एक हज़ार तक मतलब जाएगा। जी जी जी।
लागत हो जाता है एक पेटी बनाने में जी।
एक पेटी बनाने में।
और मार्केट में बेच बेचते कितना में?
मार्केट में हम बेच देते हैं बारह सौ में बेच देते हैं।
बारह सौ में बेच देते हैं।
जी।
और दिन भर में आप दस पेटी तैयार कर लेते हैं।
हाँ लाइट बिजली के ऊपर है, कभी दस पेटी भी हो जाता है, कभी कम भी होता है।
हम्म।
मतलब हम प्रोडक्शन जैसे मान लीजिए जितना देर मशीन चलाएंगे उस पर निर्भर है।
जी जी जी, आप कुछ बोल रहे थे।
जी। हमारा
नहीं, कहने के बाद कितने घंटा में मैंने सच चीज़ है ये भी डिपेंड पड़ता है।
अच्छा, कितने घंटा में? हाँ,
कोई मशीन में दस घंटे चलाता है, कोई पाँच घंटे चलाया, कोई पंद्रह घंटा मशीन चलाया।
तो आप कितना घंटा भी इस्तेमाल करते हैं?
अभी तो हम आठ घंटा ही चलाते हैं मशीन अब।
आठ घंटा।
जी।
तो ये जो बिजली है वो कौन सी आप ली हैं? मतलब कृषि वाला लिए हैं, उद्योग वाला लिए हैं, कौन सा?
नहीं, उद्योग वाला है मेरा, इंडस्ट्रियल है।
उद्योग वाला है। ये मशीन के लिए चलाने के लिए जो फेज यूज होता है वो सिंगल फेज है, डबल फेज है, Three phase.
नहीं, थ्री फेज है। थ्री फेज है।
नेमा जी, दस पेटी यानी कि कम से कम मिनिमम दो हजार रुपये पर डे का इनकम किया जा सकता है आराम से।
किया जा सकता है जी।
और स्टाफ तो हमको लगता है कि आप तो यहाँ अकेले ही काम कर रहे थे।
हाँ, और अकेले ही काम कर रहे थे, स्टाफ को छुट्टी दिए हैं, दशहरा चल रहा है।
अच्छा।
हाँ, और थोड़ा कुछ प्रॉब्लम था, बिजली का प्रॉब्लम हो गया था, तो इसलिए उनको छुट्टी दिए हैं।
जी। अच्छा,
जी, स्टाफ एक रखे हैं,
एक एक स्टाफ रखे हैं, उसको कितना वेतन देते हैं?
उनको देते हैं साढ़े नौ हज़ार रुपये।
साढ़े नौ हजार रुपया।
जी।
अच्छा, और आप हैं और आपके स्टाफ हैं।
हाँ, और मेरे भाई भी है, म- हाँ, भाई भी हाँ हेल्प करते हैं।
अच्छा, भाई भी हेल्प करते हैं।
मतलब
और यहाँ पर एक आपने देख रहा हूँ कि paper plate का भी मशीन आपने बैठाया है।
जी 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 बिल्कुल।
अगले एपिसोड में उस पर भी बात करूंगा, लेकिन अभी केवल पेपर कप की ही बात करते हैं।
जी जी।
तो पेपर कप, मित्तल जी, खुशखबरी ये है कि अब तो प्लास्टिक बैन हो रहा है। अब इसको किस रूप में आप देखते हैं?
देखिए,
धंधा आपका तो बहुत दुगना चौगुना बढ़ेगा।
नहीं नहीं, धंधा हम लोग की बात नहीं है, एक चीज जरूरी है सर, प्लास्टिक से पता है कितना प्रॉब्लम हो रहा है। ये पेपर कप जो है सर, मान लीजिए कि ये तो गल जाती है, और प्लास्टिक से पता है सर कई जगह बहुत बहुत प्रॉब्लम है।
जी। पर्यावरण के लिए बहुत जी।
ये होना ही था, ये बहुत पहले होना था, अभी हो रहा है, इसको बहुत पहले होना था। और समझ लीजिए कि इसमें जो भी लोग इच्छुक लोग हैं पेपर कप में काम करने के लिए, उनके लिए बहुत बढ़िया मौका है, ऐसा चीज़ है। बाकी हमारे सब जो भी लोग क्लाइंट लोग होते हैं ना, परिवार की तरह होते हैं, मित्र की तरह होते हैं। नेमू सर जी भी बहुत सारे लोगों को हेल्प करते हैं, जिनको मशीनें लेना है, हमको कोई दिक्कत नहीं। जो मेरे भाई लोग मशीन चलाए हुए हैं उनसे हमसे ज़्यादा कुछ और बढ़िया बता सकते हैं, सलाह ले सकते हैं। नेमू जी के पास हमेशा फोन आता है, पूछिए, बेचारे बताते हैं, समझाते हैं, कोई दिक्कत।
अच्छा।
हमारे मशीन लीजिए चाहे मत लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जहाँ तक हम लोग प्रयास होता है पहले आप संतुष्ट लीजिए। मार्केट से जो हमारे मित्र लोग हैं जो चला रहे हैं मशीन, उनसे आप सब मिल लीजिए, समझ लीजिए, कोई टेंशन नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। और यही कारण है नेमो जी कि यहाँ तक आया हूं मैं, यही जानने के लिए।
इसके बाद हम हाँ सर, एक और बात बताते हैं। देखिए, हम लोग आपके, हम लोग आए ना साची है सामने है नेमू जी के साची है, हाल चाल लिए। ये ये चीज़ है कि हम लोग जहाँ मशीन देते हैं तो वहाँ पर समझ हमेशा व्यवहार में, और जहाँ भी जरूरत पड़ता है, कुछ भी जरूरत, अभी हम लोग आ रहे थे तो कोई भी जरूरत पड़ता है, कुछ कुछ दिक्कत होता है, सब मशीन का पार्ट्स होता है, चाहे कुछ होता है, तो लोग फोन करते हैं, लोग भाई हम ये लोग भाई आगे बढ़ेंगे तब तो हमारा लगेगा।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल सही।
अब प्लानिंग सर का चल रहा है एक और मशीन लगाने के लिए, तो एक और मशीन लगाने के लिए
अच्छा, एक और सोच रहे हैं, तो वो कौन सी लगाएंगे?
जी जी। अब लगाएंगे तीन सौ एम एल का लगाएंगे पानी, हाँ पानी पीने वाला जी।
तीन सौ एम एल का पानी वाला, क्योंकि प्लास्टिक अब बैन हो रही है तो उसकी डिमांड बढ़ेगी।
हाँ हाँ, इसलिए अब वही सोच रहे हैं कि पानी वाला भी मतलब लगाएंगे।
अच्छा नेमो जी, एक जो हमारा जो भी हमारे दर्शक देख रहे हैं वो जानना चाहेंगे कि इसके मार्केटिंग आप लोग कैसे करते हैं?
मार्केटिंग जैसे कि दुकान हो गया, किराना दुकान हो गया, वहाँ पे सेल होता है।
हम्म।
तो वो लोग जैसे हम तो उनको होलसेल में ही देते हैं, वो लोग रिटेल में अपना सेल करते हैं। जैसे चाय चाय की तो रियल बात है कि मतलब चाय पीने वाली कप है तो चाय की दुकान पे ही बिकेगी।
तो शुरुआत में खुद ही दौड़ दौड़ के किया मार्केटिंग?
हाँ हाँ शुरुआत में हम खुद ही मतलब अपना प्रचार प्रसार के लिए अपना लेके गए, बताए कि हम चाय पीने वाली कप की मशीन लगाए हैं और बनाते हैं।
जी।
तो वहाँ पे हम पहले खुद जाके दिए, उसके बाद में अब ऐसा है कि मतलब वो लोग ही आके हमारे पास से लेके चले जाते हैं।
इस बात पर मैं कुछ मैसेज चाहूंगा कि आप दें, क्योंकि लोग मशीन लगाते नहीं हैं कि तुरंत चाहते हैं कि एकदम मुनाफा में डूब जाएं। तो आपके साथ साथ क्या शुरुआत में परेशानी हुआ और कंडीशंस हुआ, थोड़ा सा आपने कैसे मार्केटिंग है, जरूर अपना एक्सपीरियंस शेयर करें।
देखिए शुरू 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 में कोई भी काम कीजिएगा तो उसमें प्रॉब्लम होता है। आप चाहिएगा कि मान लीजिएगा अभी हम शुरू में अभी लगाएं अभी कमाने लगे, तो ऐसा नहीं है। अभी हम भी हैं तो अभी हम छः सात महीने से ही चला रहे हैं मशीन को, तो अभी हम भी नहीं कमा रहे हैं, सिर्फ मार्केट में अपना पैर जमा रहे हैं और धीरे धीरे जब चलने लगेगा तो हम भी कमाने लगेंगे।
जी।
इसलिए हम मतलब दर्शकों का संदेश देना चाहते हैं कि अभी घबरा कर बिजनेस में घबराइए मत। बिजनेस ऐसा चीज़ है कि इसमें समय दीजिए, धीरे धीरे आप इसमें मुनाफा कमाते जाइएगा।
बिल्कुल बिल्कुल, ये शॉर्ट टर्म की चीज ही नहीं है, ये लॉन्ग टर्म का, लंबे रेस का घोड़ा है ये।
जी।
तो ये गफलत मत पालिएगा कि आज लगा लिया, आज से देख लीजिए सामने है, सात महीने से है और अभी भी इन्होंने ईमानदारी से कबूल किया कि अभी भी भले आप घाटे में तो नहीं है लेकिन कमा नहीं रहे हैं, लेकिन सीख रहे हैं, मार्केट बढ़ा रहे हैं, ये उम्मीद है कि आगे बिजनेस चलेगा।
कमा नहीं रहे हैं, घाटे में नहीं है, सीख रहे हैं। हाँ जी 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 ये उम्मीद है आगे चलेगा और कमाएंगे।
जी, तो ये दोस्तों बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत पैसा इन्वेस्ट हुआ है, सात लाख की मशीन है और सोच लीजिए स्टाफ है, खर्चा है, लेकिन ये है कि इनको दिखाई दे रहा है और शायद उम्मीद है तभी सर आप दूसरी मशीन लेने की भी तैयारी कर रहे हैं।
जी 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 जी
तो मित्तल जी, ये मशीन आज के तारीख में कौन-कौन सी मशीनें आपके यहाँ उपलब्ध हैं? केवल इसी साइज की उपलब्ध है कि और भी इसमें वैरायटी है?
हर साइज का मेरे पास है सर। उसमें देखिए मशीन सेम होता है, जो लोग बोलेंगे कि भैया हमको ये साइज का चलना है तो उसमें जो डाई सेट करके हम लोग देंगे, मशीन सबसे में ही रहेगा। अब सर को लेना है मशीन तीन सौ एम का, तो मशीन सेम इसी तरह का आएगा, उसमें डाई और बटम का, बटम और का ब्लैंक का डाई चेंज हो जाएगा, बस यही चीज़ है सर। हर तरह के मशीन है मेरे पास, ऐसा कोई आइटम नहीं जो मशीन नहीं है।
जी जी जी। तो देखा आपने, और उम्मीद करता हूं कि जो इनकी इन्वेस्टमेंट है, क्योंकि अभी कमाई तो असल वहीं से शुरू होगी जिस दिन आपका पैसा वसूल हो जाएगा।
जी जी।
ये मत समझ लीजिएगा कि अब ये जो बोल रहे हैं कि नहीं हम लोगों ने दिया कि डाटा, तो फिर भी इसमें क्वेश्चन आने लगेगा।
जी।
अब वो लोग कहेंगे कि अभी तो आपने बोल रहा था कि पर डे दो हजार और अभी बोल रहे हैं कि कमाई नहीं है। वो कमाई का मतलब ये नहीं होता है, एक ब्रेक इवन होता है बिजनेस में। जी, जो investment निकल रहा है, अभी ये प्रॉफिट में नहीं गए हैं, कहने का मतलब ये है दोस्तों। अब मैं भी सावधान रहता हूं मित्तल जी, क्योंकि बातचीत जब होती है तो अगला समझ नहीं पाते हैं। और सही बात है, कुछ भोले भाले लोग भी देखते हैं, उनको बात, आपकी बातों को बड़ा ध्यान से सुनते हैं। तो दोस्तों ये है कि कमाई हो रही है, लेकिन इन टर्म्स जो हैवी investment है इनका, लगभग आपका सब करने धरने में दस लाख रुपया तो लग गया होगा प्लस ना।
प्लस। जी।
तो ये निकलने में कुछ वक्त लगेगा, लेकिन उसके बाद ये प्रॉफिट ही प्रॉफिट है। एक बार जब पैसा निकल गया तो फिर कमाई ही कमाई है। तो मित्तल जी, आ, हमारे नए दर्शकों को जो ये चाह रहे हैं ये मशीन लेना और इस बिजनेस को शुरू करना, उसके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
देखिए पहले तो हम बताएंगे कि पहले आपसे थोड़ा सा मार्केट सर्वे कर लीजिए।
जी।
पहले हमसे लोग बहुत सारे संपर्क करते हैं, तो हमको देखिए पहले अपने मार्केट में सर्वे कीजिए कि आपका डिमांड कौन सा है। आप मैंने मार्केट में उतर लोगों से उतर सकते हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं मशीन लगा बेचेंगे कहाँ, तो हम उन्हीं लोगों को बोलते हैं कि जब आप में कैपेसिटी है कि मार्केट में दो लोगों से हम बात कर सकते हैं तभी मशीन लगाइए, और नहीं तो लोगों से बात नहीं कर सकते हैं तो भी आप कोई बिजनेस नहीं कर सकते हैं। बोलने की तम, कम से कम दो व्यवहार और समय, दो चीज़ एकदम सर देना है। आप लोगों से बात करने की तो कला सर होना चाहिए, नहीं कला भी है तो आप जाइए लोगों से बात कीजिए, बात कीजिए, उसके बाद सर आप बिजनेस करना है मेरे पास तो थोड़ा सा मार्केट सर्वे कर लीजिए अपने से।
जी।
उसके बाद हम लोग सर हैं, मशीन हमारे पास हमेशा जब कहिए जब सर मशीन देंगे। बाकी हम लोग सारा आइडिया बताएंगे कैसे मार्केटिंग करना है, जिसको कैसे आपको अभी डेयरी ऑनसोन के जैसे कि आए हुए थे, हम तो सर एकदम मार्केट में एकदम इच्छुक हो लीजिए, पहले सर्वे कर लीजिए।
जी।
सर्वे किए बेचारे बहुत खुश हुए कि नहीं जैसे हमको हम मशीन हड़ाइए मत, मशीन तो भैया मेरे पास ऐसा नहीं कि हम आपसे तुरंत बुकिंग करा लिए मशीन मशीन हम नहीं, अपने से खुद से संतुष्ट हो लीजिए सर मार्केट में जाकर।
जी बिल्कुल बिल्कुल। और जल्दी से बता दें मित्तल जी, इस मशीन पे वारंटी, मेंटेनेंस, सर्विस की क्या फीचर है?
देखिए मेरे पास तो जो चीज़ यहीं पर आए हुए हैं, ऐसा जो भी दिक्कत हो एक साल का फ्री सा चीज़ है ना, टेक्निकल का चार्ज लेते हैं, टेक्निकल आता है लोग अपना काम करके जाता है, सब हम लोग को सब देते हैं ऐसा चीज़।
तो इसमें कोई दिक्कत नहीं हुई सर अभी तक?
नहीं, अभी कोई दिक्कत नहीं
अभी कोई दिक्कत नहीं है, आपने जिस दिन से खरीदा स्मूथली चल रहा है।
जी।
टेक्निकल आते हैं जाते हैं, पूछिए इनसे अगर कोई हम चार्ज लिए होंगे सामने ऐसा चीज़ है, ट्रांसपोर्टेशन का चार्ज लिए होंगे तो बताइए सर, कोई ऐसा तो नहीं ना है कि सर लिए हैं।
मौका है सर, बता दीजिए।
नहीं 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 नहीं।
<laughs> चलिए भाई। और सर एक बात ये जानना चाहूंगा कि कुछ वैसा भी तो हुआ होगा ना कि मशीन चलाने के दौरान कुछ तो परेशानी फील हुआ होगा, ऐसा कुछ है क्या?
नहीं, ऐसा कुछ मशीन चलाने के दौरान कोई परेशानी नहीं है।
कोई परेशानी?
अभी थोड़ा हमारे यहाँ परेशानी वोल्टेज का चल रहा है।
अच्छा, वोल्टेज का चल रहा है,
हाँ हाँ, तो वोल्टेज का चल रहा है, जो वोल्टेज मतलब सही हो जाएगा तो हमारा मशीन मतलब कंटिन्यू,
बाढ़ में थोड़ा सा पानी लगा है ना इसी
प्रोडक्शन थोड़ा सा डिस्टरबेंस हो रहा है।
हाँ हाँ, प्रोडक्शन डिस्टर्बेंस हो रहा है, कंटिन्यू नहीं चल पा रहा है।
जी।
अभी अभी हम मशीन चलाए तो अभी भी वोल्टेज कम है, जितना इसके रिक्वायरमेंट है उससे कम है।
अच्छा,
मतलब कम से कम दो सौ वोल्टेज चाहिए तो चाहिए, लेकिन मेंटेन करना पड़ेगा।
मेंटेन करना
ये ये भी मतलब दो चार दिन में ही ये भी सॉल्व हो जाएगा। सॉल्व हो जाएगा तो कंटिन्यू कम से कम बारह घंटा तो हम चलाएंगे ही मशीन को।
तो दोस्तों सारे विषयों पे लगभग बातचीत हो गई है, मित्तल जी से भी बातचीत हुई और इस इंडस्ट्री में पेपर कप के, पेपर प्लेट की इंडस्ट्री में कोई मशीन की रिक्वायरमेंट होती है तो आप सर्वे करके उस रिगार्डिंग मित्तल सर को फ़ोन कर लें। स्क्रीन पे उनका नंबर दिया हुआ है और आप बढ़िया से उनसे और पूछताछ कर सकते हैं। तो मेरा मकसद था कुछ इन्फॉर्मेशन लेकर के आना और पेपर प्लेट, पेपर कप वगैरह की बहुत ही अच्छा सीजन भी आ रहा है और अच्छी डिमांड भी होने वाली है, क्योंकि बिहार में पूर्णतः बैन होने जा रहा है प्लास्टिक, तो उसके बाद से ये उद्योग में काफ़ी अच्छा इजाफा देखने को मिलेगा। तो चलिए, ये जानकारी कैसी लगी और कमेंट में जरूर करके हमें लिख के बताएं और मिलते हैं बहुत जल्द नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।